स्वागते दोस्तों एंडेटेंडमेंट विकीपीडिया चाल में और आज हम बात करने आले इस फिल्म के बारे में जिया दोस्तों हाली में ये फिल्म रिलीज होई है बट हिंडी में नहीं रिलीज होई है इसके पीछे का क्या रीजन हो सकता है वो तो पता नहीं बट फिल्म काफी अमेजिंग है तो आज हम करते हैं इसका रिव्यू तो चलिए देखते हैं इस पर में आवाज दिये जो हमारे विल स्मित है उन्होंने टॉम होलन नहीं बेंड में लिंसन नहीं केरन गिलन जैसे बहुत बड़े-बड़े किरदारों ने इसको आवाज दिये तो यह है ओवर ओल इसकी वॉइस कास्ट अब बढ़ते हैं स्टोरी के तरफ आपको फिल्म लेखते समय जैंस बॉन की बहुत ही जादा याद आएगी क्योंकि एक स्पाय एक्शन थ्रिलर फिल्म होने वाली है जि हर यह समझता है कि उसके हर एक मिशन की कोई धमाके दार से ही होती है कोई बड़ा अजras Илиस को सेरे से लगता है जो वह मिशन करता रहता है और उसके पास बहुत ही जादा ताकते है यानि ताकते बोले सूपर केवस नहीं यहां पर फिल्व तो उसके पास गैजेट्स है बहुत सारे वह बहुती बड़े अच्छे लेवल पे सारे मिशन्स को अंजाम देते रहता है और उसी बीच उसका सामना होता है वाल्टर बेकेट से वाल्टर बेकेट याने कोण हमारे टॉम अरन जिया दोस्तों स्पाडर मैन ने हमारे इसको आवाज दिये वाल्टर बेकेट को एक क्यूट सा इनोसन्सा क्यारेकटर बताया गया है जो कि है साइन्टिस्ट उसके ज़ाधा तर एक्स्परिमेंट्स और ज़ाधा तर गैजेट्स फेल ही होते रहते हैं और कुछ ही उसके काम करते हैं और वह खुदी के दुनिया में खोने वाला बताया गया है और ये क्या होता है जो हमारा वाल्ट है और ये वाल्टर है और लैंसिंग है ये दोनों मिलके कही तो एक जगे पे सामने आ जाते हैं तो सामने आने के साथ साथ जो वाल्टर ने बनाया हुआ कुछ केमिकल रियक्शन होता ह वहार पर पी लेता है और पी लेने के कारण वह बन जाता है एक पीजन में कनवर्ट हो जाता है और कनवर्ट होने के बाद दोनों को कैसे मिलके सामना करना है विलियम्स का जो कि इसमें विलन का किरदर कर रहा है जिनकी आवाज दी है Ben Mendelinsson ने वह यह चाहता है कि जितने भी यानि जितने भी जासूज लोग हैं उनकी पूरी की पूरी काला चिठा या फिर उनका पूरा पूरा राज खोल देने की वहाँ पर कोशिश कर रहा है तो यह तो बन गया जो की ग्रेटेस पाइथा वो तो बन गया कभूतर तो वो कभूतर और यह हमारा जो वाल्ड से यह दो पूरा का पूरा तड़का है और जो हमने शायद से मिस कर दिये होंगे कुछ जेंस बॉन की मोईज में एक्शन्स वो हमें यहाँ पर एनिमेशन के जरीए बखुबी से बहुत अच्छे दिखाया गए है हमको सीखते भी है इस पूरे फिल्मों से और बहुत ज्यादा अस्त और यह बहुत कम से इसमें रिलीज हुई है विकाज इसको इंग्लिश में डब किया है हिंदी में डब नहीं किया है तो ओर आल मैं दूंगा इस फिल्म को आउट आउट फाइव पॉर स्टार बहुत ही अमेजिंग फिल्म है एंट्रेटेइन एंगेजिंग पैकेज है यह और इस साल के इंड का बहुत ही अमेजिंग सी एनिमेटेड फिल्म है तो देखते रहे हैं तब तक के लिए मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में अलवीदा